अब जो पिछले साल डायबटेस रीवर्सल का प्रोग्राम जो इन क्या था उसमें बहुत सारे रेशिपी समय दिए गए थे तो उसमें एक हम आज ही पर आएंगे वो है आलू बेहंगन की सबसी बेहंगन डायबटेस के लिए बहुत ही अच्छा है आलू हम यूज करेंगे ल लूज करेंगे हमारा यूज क्राखण करेंब़ नएधंगन की सबजी बनाने के लिए हमने लिए हैं यह एक भरता बैंगर बड़ा बहंगर लिया है हमें इसे हमने चामर के लिया है बड़े ट्रीकर आखण के लिया है और इसाच्छ गर です वाश करा लिए rust कर लिए और इसे एक खुला रखें तो यह काला पड़ जाएगा आप कुनलिया है यह दो आलू जिसे हमने हैने पील कर लिया है और बड़े टुकुड़ो में कटकर में हमने हमें हम ऑनगा맛 कर लिया है इसे गणान की डतलिया फरun अब हम इसमें डालेंगे ये डाइस्ट आलू, अलु से हमने पानी अलग कर दिया हम एक टीश्पून नमक, हाफ टीस्पून हल्दी, मीडियम फिलें में हम आलू को बॉयल कर लेंगे, हमने 10 मिनिट तक आलू को बॉयल कर लिया है, और ये पोक से चेक कर लिया है और ये अलू अच्छी तरह से बॉइल हो गया है, गैस आफ कर देते हैं, इस बॉइल डालू को एक बॉल में लिखा लेगे, कडाय में डालेंगे 2 टेबल स्पून ओईल, तेल गरम हो गया, अब हम इसमें डालेंगे 1 टी स्पून जीरा, 1 आफ टी स्पून हेंग, 1 इंच जिंजर 8-10 गार्लिक को हमने क्रश कर लिया है, 3 ग्रीन चिली चॉप्ट, भैसन का कच्छा फ्लेवर जाने तक हम इसके फ्राई करेंगे, हमने 2 मिन तक गार्लिक और अद्रक को हमने फ्राई कर लिया है, में डालेंगे, 1 अनियन, फाइनली चॉप्ट, जाई लो फ्लेम में गॉल्डन होने तक फ्राई करलें, था मिन दो चॉप्ट हमने 5 में फ्लेम में एन्ट को फ्राई कर लिया है ये गॉल्डन ब्राउन हो गया है, अब हम इसमें बाती सारे मसाले डालेंगे एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, एक टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून लाल मिच पाउडर, एक टीस्पून चाथ मसाला, एक टेबल स्पून तमक, मिप्स कर रहें, मसालो के साथ, तम दो मिनिट प्राई कर लाएंगे, अब हम इसमें डालेंगे, कटे हुए बैंगन की पीस, अमने पानी अलग कर लिया है, बैंगन को हम 8-10 मिनिट तक इसे कूख होने तक हम इसे प्राई करेंगे, हमने 5 मिनिट तक मीडियम फ्लेम में बैंगन को प्राई कर लिया है, और ये हाफ कूख हो गया है, अब हम इसमें डालेंगे, दो टमाटर, चॉक्त, टमाटर सोफ्ट होने तक हम इसे कूख करेंगे, हमने 5 मिनिट तक कूख कर लिया है, टमाटो भी अच्छे दल से सौफ्ट हो गया है, अब हम इसमें डालेंगे ये बॉयल्ड आलू, अब इसमें डालेंगे यह चॉप्ट कुरियांडर अलु बैंगन की सब्सब्स तयार है यह सॉप कर लेते हैं और इसे बॉल में सर्फ कर लेए हमारे यह डायबिटिक प्रिंडली आलु बैंगन की सब्सब्स तयार है हमने इसे सर्फ किया है मांटी ग्रेंड रोटी दाल सैलेड और बटर मिल्ट के साथ कर दो कर दो कर दो